Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quickenergyupdate है और आज हम इसमें ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या आपके पर्सन वाकई ही आपसे प्यार करते हैं, क्या वो आपको चीट तो नहीं कर रहे, वो आपके साथ ट्रू हैं या नहीं, वो आपके साथ लॉयल हैं या नहीं, वो आपके साथ सिर्फ टाइम पास तो नहीं कर रहे। सो, ये हाईली रिक्वेस्टेड क्वेश्चन था। सो, मैंने सोचा कि आज हम इसी के ऊपर quickenergyupdate करते हैं और ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होगी और ये एक शॉर्ट रीडिंग है, आप लोगों को पता है। So let's start. Spirit हमें डिवाइनली गाइड कीजिएगा कि वो मेरे व्यूअर्स से वाकई ही प्यार करते हैं या सिर्फ टाइम पास कर रहे हैं। सो फोकस कीजिए अपने पर्सन के ऊपर। So first we have the Empress, very nice card. अपने पर्सन के ऊपर फोकस रखिएगा, क्या वो आपसे वाकई ही प्यार करते हैं या टाइम पास कर रहे हैं। Two of swords, seven of swords, seven of cups. Seven seven किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है, डबल सेवन आया है हमारे पास। सो स्पिरिट हमें बताइएगा। We have the devil. Okay, so आपके पर्सन की कुछ हरकत ऐसी हैं जिनकी वजह से आपको लगता है डेफिनेटली कि वो आपसे प्यार नहीं करते हैं, बट वो आपसे प्यार करते हैं। Your answer is yes, but हम करते हैं इसके ऊपर अभी बात। So bottom of the deck we have nine of wands. So आपके पर्सन बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं इस वक्त अपनी लाइफ में, या यूँ कह लीजिए कि when it comes to emotions, deep emotions, आपके पर्सन बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं ओपन अप होने में। आपके पर्सन बहुत ज़्यादा स्नीकी हैं, um, वो आपसे डिस्कस नहीं करते हैं क्या चल रहा है उनकी लाइफ में क्या नहीं, अपने प्लान्स आपके साथ डिस्कस नहीं करते हैं। आपके पर्सन के बहुत बड़े बड़े प्लान्स हैं, बट I feel कि वो आपके साथ डिस्कस नहीं करते हैं कि वो क्या प्लान्स हैं। और I also feel कि कुछ लोगों के लिए थर्ड पार्टी सिचुएशन है। The tower uh, बहुत ज़्यादा हैवी एनर्जी है, but they see you as this empress, चाहे आप मेल हैं या फीमेल, बट वो आपको बहुत ज़्यादा हाईलाइट में देखते हैं, uh, बहुत ज़्यादा आपसे अट्रैक्टेड हैं, आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। वो ये सोचते हैं कि आप एक फैमिली मटेरियल हैं, आप हस्बैंड वाइफ मटेरियल हैं और आप एक परफेक्ट मैच हैं, लेकिन उनको ऐसा लगता है कि शायद वो आपके लेवल पर नहीं हैं और उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा टॉक्सिसिटी है। आपके पर्सन का बिहेवियर बहुत ज़्यादा स्नीकी है एंड I feel कि इस वक्त वो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में हैं आपको लेकर, इस कनेक्शन को लेकर। उनको समझ नहीं आ रहा कि उन्होंने किस डायरेक्शन में जाना है, आपको परस्यू करना है या नहीं। जहाँ तक सवाल पैदा होता है हमारे क्वेश्चन का कि उन्हें आपसे प्यार है या नहीं, यस, 110% उन्हें आपसे प्यार है, लेकिन वो शायद एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे क्योंकि उन्हें कन्फ्यूजन है कि उन्होंने इस रास्ते पे जाना है या नहीं, क्योंकि उन्हें नहीं पता कि आगे क्या है। आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है when it comes to their own lives.
और इसी वजह से वो आपके साथ शायद बहुत अच्छे से बिहेव नहीं कर रहे हैं या फिर आपको अपने प्लान्स नहीं बता रहे हैं, आपको कुछ नहीं बता रहे हैं, आपको नहीं पता कि इस इंसान की ज़िंदगी में, इनके दिल में क्या चल रहा है। But they definitely love you. आपके लिए इमोशनली अनअवेलेबल हैं वो इस वक्त। आ, वो आपसे फ़ाइट नहीं करना चाहते, डेफिनेटली मुझे ये भी नज़र आ रहा है, but genuine love, genuine feelings हैं उनके दिल में आपके लिए। बट अगेन वो स्टक हैं, वो बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं कि वो इस लव को परस्यू करें या ना करें। सो आई फील कि यहाँ पर मेन जो प्रॉब्लम है वो आपके पर्सन का है, उनके सोचने का तरीका है, बिकॉज़ आपके पर्सन के कुछ लिमिटिंग बिलीफ्स भी हैं और डेफिनेटली मुझे ये भी फील हो रहा है कि वो स्ट्रगल भी बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, बिकॉज़ आपके पर्सन के कुछ गोल्स हैं जो वो अचीव करना चाहते हैं, लेकिन आ, उन्हें कन्फ्यूजन भी है। बिकॉज़ मुझे ये भी फील हो रहा है कि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा इमोशनल नहीं हैं, आपके पर्सन एक लॉजिकल इंसान है, थोड़ा से मुझे मैनिपुलेटिव भी लग रहे हैं, थोड़ा सा मैनिपुलेट करते हैं सिचुएशंस को, आपको, वर्ड्स को, बातों को, आ, और वो क्लियरली कम्युनिकेट आपके साथ नहीं करते। सो दैट्स वाई आपके पर्सन ने एक मास्क चढ़ाया हुआ है अपने चेहरे पर, वो आपको अपने ट्रू कलर्स, अपनी ट्रू ऑथेंटिक सेल्फ नहीं दिखा रहे, क्योंकि आपके पर्सन को सेफ फील नहीं होता। ये उनका डिफेंस मैकेनिज्म भी हो सकता है, क्योंकि कुछ लोग अपने आप को सेफर साइड पर रखने के लिए आ, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन सामने वाले को नहीं देते। उनको महसूस होता है कि इट्स सेफ फॉर देम, कि वो सेफ रहेंगे अगर वो नहीं बताएंगे। सो, आपके पर्सन आपसे प्यार डेफिनेटली करते हैं, बिल्कुल येस है आपका आंसर, लेकिन कन्फ्यूजन है बहुत ज़्यादा आपके कनेक्शन के इर्द गिर्द और उनके अपने जहन में। आपका इस इसमें कोई कसूर नहीं, it has nothing to do with you. ये सारा उनका अपना लिमिटिंग बिलीफ सिस्टम है, उनके अपने प्रॉब्लम्स हैं जिससे उन्हें खुद डील करना है, बट प्यार वो आपसे करते हैं। सो ये आप लोगों की quickenergyupdate थी। कुछ भी आपको पसंद आया आपने मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.